हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। हम sindhu ghati sbhyta पढ़ रहे थे, जिसमें हमने दो पार्ट पढ़ लिए थे। आज हम पढ़ेंगे sindhu ghati sbhyta के प्रमुख उत्खनन क्षेत्र, जिसमें सबसे पहला आता है हड़प्पा। हड़प्पा के बारे में क्या तथ्य हैं देखते हैं कि sindhu ghati sbhyta का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है, हड़प्पा सभ्यता है। और हड़प्पा सभ्यता की खोज कब हुई थी? 1921 में हुई थी। दयाराम साहनी ने इसकी खोज की थी रावी नदी के किनारे। याद रखना, हड़प्पा सभ्यता की खोज 1921 में हुई थी, दयाराम साहनी ने की थी रावी नदी के किनारे। और हड़प्पा सभ्यता कहां पर स्थित है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत के मोंटगोमरी जिले में स्थित है। कौन सा जिला? मोंटगोमरी जिला। हड़प्पा में जो मृतकों का अंतिम संस्कार किया जाता था वो किले के कौन से भाग में होता था? किले के दक्षिणी भाग में होता था। हड़प्पा में मृतकों का अंतिम संस्कार किले के दक्षिणी भाग में होता था। हड़प्पा के दुर्ग में छह छह की कतार में, अर्थात छह धान के कोठार मिले हैं, अर्थात बारह कक्षों वाला अन्नागार हमें कहां से प्राप्त हुआ है? हड़प्पा के दुर्ग में, जो कि ईंटों के बने चबूतरे पर दो पंक्तियों में खड़े हैं। याद रखना, बारह कक्षों वाला अन्नागार, छह धान के कोठार कहां पर मिले हैं? हड़प्पा में। हड़प्पा के बारे में हमें सबसे पहले जानकारी किसने दी थी? अपने स्टार्टिंग में पढ़ा था कि 1826 में हड़प्पा के विषय में सबसे पहले जानकारी चार्ल्स मैनसन ने दी थी। अब अपन देखते हैं कि यहां से हमें क्या-क्या प्राप्त हुआ है। स्वास्तिक चिन्ह जो होता है वो हमें कहां से मिला है? हड़प्पा से मिला है। स्वास्तिक चिन्ह जो है ये हड़प्पा की ही then है। यहाँ से हमें वर्गाकार ईंटों का चबूतरा भी प्राप्त हुआ है, श्रमिक आवास भी प्राप्त हुए हैं, सौंदर्य प्रसाधन की सामग्री भी मिली है, एक बेल वाली गाड़ी या इक्का गाड़ी के भी साक्ष्य हमें यहाँ से मिले हैं। यहाँ से हमें विदेशी व्यक्ति की कब्र के साक्ष्य मिले हैं जिसे ताबूत में दफनाया गया था। तो याद रखना, हड़प्पा स्थल से हमें विदेशी व्यक्ति की कब्र के साक्ष्य मिले हैं जिसे ताबूत में दफनाया गया था। हड़प्पा से ही हमें लाल पत्थर की बनी नग्न खड़े पुरुष की मूर्ति प्राप्त हुई है। हड़प्पा से हमें लाल पत्थर की बनी नग्न खड़े पुरुष की मूर्ति प्राप्त हुई है। हड़प्पा से ही हमें कांसा गलाने का पात्र, कांसे का एक्का और नग्न पुरुष का धड़ प्राप्त हुआ है। हड़प्पा के जो शवाधान थे या कब्र थी उनमें हमसे उन, उनमें से हमें क्या प्राप्त हुआ है? कांसे का दर्पण, सुरमा या काजल लगाने की सलाई, सीपी का चम्मच प्राप्त हुआ है। हड़प्पा में जो शव थे वो कौन सी दिशा में दफनाए जाते थे? उत्तर दक्षिण दिशा में दफनाए जाते थे। हड़प्पा में शव उत्तर दक्षिण दिशा में दफनाए जाते थे। हड़प्पा में हमें कब्रिस्तान मिले हैं, कौन कौन से? कब्रिस्तान एच और कब्रिस्तान आर थर्टी सेवन, ये दोनों कहां पर स्थित हैं? हड़प्पा में। कब्रिस्तान आर थर्टी सेवन में कितनी कब्रें हैं? सत्तावन कब्रें हैं। हड़प्पा से हमें धोती पहने हुए मूर्ति मिली है, शंख का बना हुआ एक बेल मिला है। सर्वाधिक अभिलेख युक्त मोहरें हमें कहां से मिली हैं? हड़प्पा से। ये अपन ने कल पढ़ा था कि सर्वाधिक मोहरें तो हमें मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई हैं, लेकिन सर्वाधिक अभिलेख जिन पर छपे हुए हैं तो अभिलेख युक्त मोहरें हमें कहां से मिली हैं? हड़प्पा से।
स्त्री के गर्भ से निकला हुआ पीपल का पेड़ हमें कहां से प्राप्त हुआ है? हड़प्पा से। sindhu ghati sbhyta की सबसे विशिष्ट पुरावस्तु कौन सी मानी गई है? हड़प्पाई मोहर। याद रखना, sindhu घाटी सभ्यता की सबसे विशिष्ट पुरावस्तु हड़प्पाई मोहर मानी गई है। हड़प्पा की खोज 1921 में दयाराम साहनी ने की थी। 1923 में इसका नियमित उत्खनन प्रारंभ हुआ था और 1926 में माधव स्वरूप वत्स ने उत्खनन करवाया था और 1946 में मार्टिसर व्हीलर ने व्यापक स्तर पर इसका उत्खनन करवाया था। तो याद रखना, 1921 में खोज हुई थी हड़प्पा की, 1923 में नियमित उत्खनन प्रारंभ हुआ, 1926 में माधव स्वरूप वत्स ने उत्खनन करवाया और 1946 में मार्टिसर व्हीलर ने उत्खनन करवाया था। मार्टिसर व्हीलर कहते हैं कि नगर की रक्षा के लिए, हड़प्पा नगर की रक्षा के लिए पश्चिम की ओर स्थित दुर्ग टीले को व्हीलर ने किसकी संज्ञा दी? माउंट एबी की संज्ञा प्रदान की है। याद रखना, हड़प्पा से जो अन्नागार प्राप्त हुए हैं वो कौन से नगर के कौन से द्वार पर स्थित था? नगर के पश्चिमी द्वार पर स्थित था। हड़प्पा से जो अन्नागार प्राप्त हुआ है वो नगर के पश्चिमी द्वार पर स्थित था। अब आता है दूसरा उत्खनन क्षेत्र मोहनजोदड़ो, जिसकी खोज हुई थी 1922 में। राखलदास बनर्जी ने खोज की थी मोहनजोदड़ो की, सिंधु नदी के पास, लरकाना जिला, सिंध, पाकिस्तान। मोहनजोदड़ो को हम क्या कहते हैं? नखलिस्तान या सिंध का बाग भी कहते हैं। नखलिस्तान या सिंध का बाग कहलाता है मोहनजोदड़ो। और मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो मोहर प्राप्त हुई है उस पर आधा भाग किसका है? मानव का है, और आधा भाग किसका है? बाघ का है। याद रखना, मोहनजोदड़ो से जो मोहरें प्राप्त हुई हैं उस पर आधा भाग तो है मानव का और आधा भाग है बाघ का। वृषभ मुद्रा जो है ये हमें मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। sindhu घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत के रूप में मोहनजोदड़ो से क्या प्राप्त हुए हैं? अन्नागार प्राप्त हुए हैं। याद रखना, दो फैक्ट है मोहनजोदड़ो में। एक तो यहाँ पर सबसे बड़ी इमारत के रूप में अन्नागार प्राप्त हुए हैं और यहाँ से हमें विशाल स्नानागार मिले हैं, जिसे जॉन मार्शल ने अद्भुत निर्माण कहा है विश्व का। याद रखना, sindhu घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत के रूप में मोहनजोदड़ो से अन्नागार प्राप्त हुए हैं और दूसरा है यहाँ पर विशाल स्नानागार भी प्राप्त हुए हैं, जिसे जॉन मार्शल ने विश्व का अद्भुत निर्माण कहा है। फिर आता है मोहनजोदड़ो से हमें कांस्य की नग्न नर्तकी प्राप्त हुई है, जो कि सिंधु सभ्यता की सबसे सुंदर कलाकृति है और लंबाई है इसकी 12 सेंटीमीटर। याद रखना, कांस्य की नग्न नर्तकी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। मोहनजोदड़ो से हमें आंशिक समाधान और पूर्व पूर्ण समाधिकरण के साक्ष्य मिले हैं। मलेरिया के साक्ष्य भी हमें मोहनजोदड़ो से ही प्राप्त हुए हैं।
मोहनजोदड़ो के पश्चिमी भाग को स्तूप टीला कहा जाता था। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कुषाण शासकों द्वारा स्तूप का निर्माण करवाया गया था। कहां पर? मोहनजोदड़ो के पश्चिमी भाग में। इसलिए मोहनजोदड़ो के पश्चिमी भाग को क्या कहते हैं? स्तूप टीला कहते हैं। मोहनजोदड़ो से हमें दाढ़ी वाले साधु या पुजारी की मूर्ति मिली है, जिसके लंबे बाल दाढ़ी है लेकिन मूछें नहीं है। सामूहिक हत्याकांड का साक्ष्य भी हमें मोहनजोदड़ो से मिला है। मलेरिया का साक्ष्य भी मोहनजोदड़ो से, सामूहिक हत्याकांड का साक्ष्य भी मोहनजोदड़ो से। सूती वस्त्र का साक्ष्य भी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। हाथ से बना हुआ सूती कपड़े का टुकड़ा भी मोहनजोदड़ो से। जो कपास हमें मिला है sindhu ghati sbhyta से, यहाँ पर कपास के प्रयोग का प्रमाण कहाँ पर मिला है? मोहनजोदड़ो से कपास के प्रयोग का सर्वप्रथम प्रमाण मिला है। यहाँ पर घरों में कुएं के अवशेष मिले हैं मोहनजोदड़ो से। विशाल सभा भवन या सभागार, पुरोहित आवास, महाविद्यालय भवन, शिव की मूर्ति, कुमार के छह भट्टे या चिमनी, सीपों की बनी पटरी, घोड़े के दांत, सेलखड़ी से युक्त पुरोहित का धड़, हाथी का कपाल खंड। याद रखना, हाथी का कपाल खंड हमें मोहनजोदड़ो से मिला है, इंपॉर्टेंट है। और जले हुए कपाल हमें चन्हुदड़ो से मिले हैं। गले हुए तांबे का ढेर, जालीदार अलंकरण युक्त मिट्टी का बर्तन, शतरंज की छोटी गोलियां, सेलखड़ी का बना बाट, सिलबट्टा और मिट्टी का तराजू, ये हमें कहां से मिले हैं? मोहनजोदड़ो से मिले हैं। जो मोहनजोदड़ो से हमें पुरोहित आवास मिला था, ये कहां पर स्थित था? वृहत स्नानागार के उत्तर पूर्व में स्थित था। मोहनजोदड़ो से जो पुरोहित आवास मिला है यह वृहत स्नानागार के उत्तर पूर्व में स्थित था। विशाल स्नानागार हमें कहां से मिले हैं? अभी आपको बताया था, मोहनजोदड़ो से मिले हैं। और सबसे बड़ी इमारत के रूप में मोहनजोदड़ो से हमें अन्नागार प्राप्त हुए हैं। और दूसरा है विशाल स्नानागार मिले हैं, जो कि चौपन मीटर लंबा, तैंतीस मीटर चौड़ा था, जिसमें कितने मीटर या फीट का कुंड बना हुआ था? ग्यारह पॉइंट नवासी इंटू सात इंटू दो पॉइंट तैंतालीस मीटर या फिर उनचालीस इंटू तेईस इंटू आठ फीट का कुंड बना हुआ था। जो स्नानागार मिले हैं, स्नानागार का फर्श किससे बना हुआ था? पक्की ईंटों से बना हुआ था। और मोहनजोदड़ो से हमें कोई भी कब्रिस्तान का साक्ष्य नहीं मिला है। कब्रिस्तान हमें कहां से मिले हैं? हड़प्पा से। जॉन मोर्सेल ने इन विशाल स्नानागारों को क्या कहा था? अभी आपको बताया था, विश्व का अद्भुत निर्माण कहा था। जॉन मोर्सेल ने इन वृहत या विशाल स्नानागार को विश्व का अद्भुत निर्माण कहा था। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की निचली बस्ती में हमें एक, एक कक्षीय बैरकनुमा आवास भी मिले हैं, जो संभवत किसका निवास स्थान था या कौन रहता था? मजदूर वर्ग रहता था। <clears throat> मोहनजोदड़ो की जो शासन व्यवस्था थी कैसी थी? जनतंत्रात्मक थी। अब आता है तीसरा उत्खनन क्षेत्र चन्हुदड़ो। चन्हुदड़ो की खोज हुई थी 1931 में। किसने की थी? गोपाल मजूमदार, एन जी मजूमदार ने की थी 1931 में सिंधु नदी के तट पर। और उत्खनन कार्य किसने करवाया था? 1935 में मैके ने करवाया था। चन्हुदड़ो की खोज हुई थी 1931 में गोपाल मजूमदार द्वारा की गई थी और 1935 में यहाँ पर मैके ने उत्खनन करवाया था। इंपॉर्टेंट है चन्हुदड़ो क्योंकि यहाँ पर मनके बनाने के कारखाने प्राप्त हुए हैं और मनके के सर्वाधिक प्रमाण भी मिले हैं हमें चन्हुदड़ो से। मनके के सर्वाधिक प्रमाण हमें मिले हैं चन्हुदड़ो से।
सौंदर्य प्रसाधन में प्रयुक्त लिपस्टिक का साक्ष्य हमें चन्हुदड़ो से मिला है। याद रखना, चन्हुदड़ो से हमें लिपस्टिक का साक्ष्य मिला है। चन्हुदड़ो के जो लोग थे वो कुशल कारीगर थे। हमें sindhu ghati sbhyta से सर्वाधिक कौन सी आकार की मोहरें प्राप्त हुई? वर्गाकार या चौकोर। लेकिन चन्हुदड़ो सिंधु सभ्यता का एकमात्र स्थल था जहां से वक्राकार ईंटें प्राप्त हुई हैं। तो याद रखना, वक्राकार ईंटें चन्हुदड़ो से मिली हैं। चन्हुदड़ो उत्खनन क्षेत्र को क्या कहते हैं? झूकर जाकर या फिर जकर जाकर संस्कृति कहते हैं। याद रखना, जकर जाकर या झुकर जाकर संस्कृति कौन सा स्थल कहलाता है? चन्हुदड़ो। चन्हुदड़ो से एक वर्गाकार मोहर प्राप्त हुई है जिसमें एक स्त्री हाथ में ध्वज लिए हुए खड़ी हुई है। एक वर्गाकार मोहर प्राप्त हुई है चन्हुदड़ो से जिसमें एक स्त्री हाथ में झंडा लिए हुए, ध्वज लिए हुए खड़ी हुई है। चन्हुदड़ो से हमें मोहरे बनाने वाले धातु के हथियार भी मिले हैं। चन्हुदड़ो से बिल्ली का पीछा करता हुआ कुत्ता और हाथी के पंजों के निशान मिले हैं। कहां से? चन्हुदड़ो से। चन्हुदड़ो से ही हमें गुड़िया निर्माण का भी अवशेष मिला है। गुड़िया निर्माण का अवशेष चन्हुदड़ो से। चन्हुदड़ो से सैंधव सभ्यता के अलावा प्राक हड़प्पा संस्कृति के भी अवशेष मिले हैं। सिंधु सभ्यता के अतिरिक्त प्राक हड़प्पा संस्कृति के भी अवशेष मिले हैं और यहाँ से हमें चित्रांकन, हस्तकला और शिल्पकला के साक्ष्य मिले हैं। ध्यान देने योग्य बात यह है कि चन्हुदड़ो से हमें कोई भी दुर्ग का अवशेष नहीं मिला है, कोई भी किलेबंदी के साक्ष्य नहीं मिले हैं, कोई भी दुर्ग का अवशेष नहीं मिला है। चन्हुदड़ो से जला हुआ कपाल का साक्ष्य मिला है। आपको अभी बताया था हाथी का कपाल खंड तो हमें मोहनजोदड़ो से मिला है और जला हुआ कपाल का साक्ष्य हमें चन्हुदड़ो से मिला है। चार पहियों वाली गाड़ी का अवशेष चन्हुदड़ो से मिला है। चन्हुदड़ो से एक मिट्टी की मुद्रा मिली है जिस पर तीन घड़ियाल और दो मछलियों के अंकन का साक्ष्य मिला है। मिट्टी के मोर की आकृति भी प्राप्त हुई है और कुत्ते और बिल्ली के पंजों के निशान मिले हैं हमें चन्हुदड़ो से। अब आता है सुत्कागेंडोर उत्खनन स्थल। यह हमारे आपको पता है sindhu घाटी सभ्यता का पश्चिमी भाग था, शुरू शुरू में बताया था आपको, पश्चिमी छोर था। इसकी खोज 1923 में ओरेल स्टीन ने की थी, बलूचिस्तान में दासक नदी के किनारे ओरेल स्टीन द्वारा 1923 में खोजा गया था सुत्कागेंडोर। और उन्नीस सौ बासठ में जॉर्ज डेल्स ने यहाँ पर सिंधु नगर दुर्ग और बंदरगाह का पता लगाया था। सुत्कागेंडोर का जो दुर्ग था वो एक प्राकृतिक चट्टान पर बनाया गया था। सुत्कागेंडोर का जो एक दुर्ग था वो प्राकृतिक चट्टान पर बनाया गया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि सुत्कागेंडोर के लोग कहाँ से व्यापार करते थे, तो सुत्कागेंडोर के लोग जो थे वो बेबीलोन से व्यापार करते थे और ये sindhu घाटी सभ्यता का पश्चिमी छोर था। और सुत्कागेंडोर से हमें हड़प्पा संस्कृति की परिपक्व अवस्था के अवशेष मिलते हैं। यहाँ से हमें मनुष्य की अस्थियां प्राप्त हुई है, राख से भरा बर्तन मिला है और मिट्टी की बनी चूड़ियां प्राप्त हुई हैं। अब आता है कालीबंगा। कालीबंगा की खोज उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी और यह स्वतंत्रता के बाद राजस्थान में खोजी जाने वाली प्रथम सभ्यता थी कालीबंगा और अमलानंद घोष द्वारा इसकी खोज की गई थी। और उन्नीस सौ इकसठ से उनहत्तर के बीच बीबी लाल और बीके थापर ने यहाँ पर उत्खनन कार्य करवाया था। यह अपन ने पढ़ा है राजस्थान की सभ्यता और संस्कृति में, वीडियो में आपको मिल जाएगा, वहां से आप पढ़ सकते हैं। फिर आता है बनवाली हरियाणा।
बनवाली हरियाणा की खोज 1974 में हुई थी, रविंद्र सिंह बिष्ट ने की थी हिसार हरियाणा में 1974 में बनवाली हरियाणा की खोज सरस्वती नदी के किनारे। बनवाली हरियाणा से हमें क्या क्या मिला है? वॉश बेसिन के साक्षी मिले हैं, जिसे हिंदी में अपन धावन पात्र कहते हैं, धोने का पात्र, हाथ धोते हैं अपन वॉश बेसिन में, तो बनवाली से हमें वॉश बेसिन के साक्षी मिले हैं, जिसे हिंदी में क्या कहते हैं? धावन पात्र कहते हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसका क्वेश्चन आया हुआ है कि sindhu ghati sbhyta में मिट्टी से निर्मित टेराकोटा का हल या हल कहां से प्राप्त हुआ है? तो बनवाली हरियाणा से हमें मिट्टी से निर्मित टेराकोटा का हल प्राप्त हुआ है। पहियों के पदचिन्ह के साक्ष्य मिले हैं हमें धोला यहाँ से, बनवाली हरियाणा से। बनवाली हरियाणा से हमें जौ, तिल, सरसों का ढेर प्राप्त हुआ है। बनवाली से पत्थर और मिट्टी के बने मकान के साक्ष्य मिले हैं। तांबे का वाणाग्र मिला है हमें बनवाली हरियाणा से। और बनवाली में नाली पद्धति का अभाव था तथा नगर योजना किस रूप में थी? शतरंज के जाल के आकार की या ग्रिड पद्धति से बनाई गई थी। बनवाली का दुर्ग और निचला नगर जो था वो अलग अलग दीवार में घिरा न होकर एक ही दीवार से घिरा हुआ था। ये दीवार है, इधर तो दुर्ग है और इधर नगर है, तो अलग अलग न होकर दुर्ग और निचला नगर एक ही दीवार से घिरे हुए थे। बनवाली का जो पूर्वी भाग है या हमें विशाल प्रवेश द्वार के साक्ष्य मिले हैं। बनवाली सभ्यता स्थल के पूर्वी भाग में विशाल प्रवेश द्वार के साक्ष्य मिले हैं। और बनवाली से ही हमें सिंधु सभ्यता और पूर्व सिंधु सभ्यता दोनों के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। सिंधु सभ्यता और पूर्व सिंधु सभ्यता के साक्ष्य हमें बनवाली हरियाणा से मिले हैं। अब आता है रोपड पंजाब। रोपड पंजाब 1953 में खोजा गया था यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा सतलज नदी के किनारे। 1953 में यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा खोजा गया था सतलज नदी के किनारे। इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि रोपड़ से एक कब्र में मानव के साथ कुत्ते को दफनाए जाने का साक्ष्य मिला है। रोपड़ संस्कृति से एक कब्र में मानव के साथ कुत्ते को दफनाए जाने का साक्ष्य मिला है। और रोपड़ संस्कृति जो है हमें 5 चरणों में मिलती है। याद रखना, रोपड़ संस्कृति हमें 5 चरणों में मिलती है। और रोपड़ में शवों को अंडाकार गड्ढों में दफनाया गया था। रोपड़ में शवों को कौन से गड्ढों में दफनाया जाता था? अंडाकार गड्ढों में। रोपड़ से हमें तांबे की कुल्हाड़ी प्राप्त हुई है। याद रखना, तांबे का वाणाग्र तो मिला है हमें बनवाली हरियाणा से, और तांबे की कुल्हाड़ी मिली है हमें रोपड़ पंजाब से। और यहाँ गोमेद पत्थर के मनके भी प्राप्त हुए हैं। अब इंपॉर्टेंट सभ्यता स्थल आता है लोथल। लोथल की खोज तो वैसे 1957 में हुई थी रंगनाथ राव के द्वारा, लेकिन कक्षा 11 की जो पाठ्य पुस्तक है उसमें 1954 दिया हुआ है। तो 1957 में खोज हुई थी लोथल की रंगनाथ राव के द्वारा। नदी कौन सी? भोगवा। और खाड़ी पूछ लिया आपसे कि लोथल सभ्यता की खोज कौन सी खाड़ी के पास हुई थी, तो केम्बे की खाड़ी के पास हुई थी, भोगवा नदी के किनारे अहमदाबाद गुजरात में।
लोथल का अर्थ क्या होता है? मुर्दों का नगर कहलाता है लोथल। लोथल से प्राप्त जो मृदभांड हुए हैं उन पर कोयल और लोमड़ी का चित्र बना हुआ है। याद रखना, लोथल से जो मृदभांड प्राप्त हुए हैं उन पर कोयल और लोमड़ी का चित्र बना हुआ है। लोथल एक बंदरगाह था। कैसे? कि लोथल से गोदीबाड़ा का जो एक अवशेष प्राप्त हुआ है जो यह साबित करता है कि साबरमती और भोगवा नदी के संगम पर स्थित ये एक लोथल स्थल क्या था? एक बंदरगाह था। लोथल से जहाजों की गोदी, जहाजों के सर्वाधिक अवशेष और फारस की मोहर प्राप्त हुई है। फारस की मोहर लोथल से प्राप्त हुई है और फारस की गुल्फ मोहर जो है वो हमें प्राप्त होगी धोलावीरा से। चावल और बाजरे के साक्ष्य भी हमें लोथल से मिले हैं। याद रखना, चावल के साक्ष्य हमें लोथल के अलावा रंगपुर गुजरात से मिले हैं। बाजरे के साक्ष्य भी लोथल से। पके रंगों से रंगा पात्र, घोड़े की लघु मृण मूर्ति, याद रखना घोड़े की लघु मृण मूर्ति लोथल से। लोथल से सूती वस्त्र पर मोहर की छाप मिली है। तीन युगल समाधियों के साक्षी भी हमें लोथल से मिले हैं। मनके बनाने का कारखाना भी लोथल से, और अभी अपन ने पढ़ा था मनके बनाने का कारखाना कहाँ से मिला था? चन्हुदडो से भी मिला था। और मनके के सर्वाधिक प्रमाण यहाँ पर हमें चन्हुदडो से मिले थे। तांबे और सोने का काम करने वाले शिल्पियों की प्रयोगशालाएं भी हमें लोथल से मिली हैं। शंख का कार्य करने वाले दस्तकारों के कारखाने भी लोथल से मिले हैं। स्त्री पुरुष या युग्म समाधान के साक्ष्य हमें लोथल से मिले हैं। नाव के आकार की दो मोहरें, आटा पीसने की चक्की, हाथी दांत का पैमाना, दिशा मापक यंत्र भी हमें लोथल से मिला है। तांबे का कुत्ता, तांबे की कुल्हाड़ी तो मिली थी रोपड़ पंजाब से, तांबे का कुत्ता मिल रहा है हमें लोथल गुजरात से। मेसोपोटामिया की तीन बेलनाकार मोहरें भी हमें लोथल से मिली हैं। अग्निकुंड के साक्ष्य भी मिले हैं हमें लोथल से। और लोथल से जो हमें गोदीबाड़ा का अवशेष प्राप्त हुआ है उसकी आकृति कैसी थी? चतुर्भुजाकार थी। अब आता है अगला उत्खनन क्षेत्र धोलावीरा। बहुत ज्यादा हो जाएगा, आज वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए अपन अगले वीडियो में इसको पूरा कर लेंगे। अब क्या क्या रहा है? धोलावीरा रहा है, रंगपुर रहा है, अलादीनो रहा है, कोट दीजी रहा है, और उसके बाद आएगा आलमगीरपुर यूपी, सुरकोटड़ा, बालाकोट, राखीगढ़ी, भगवानपुरा, मालवण, रोजादी, मिठाथल, संतोल और दाइमाबाद महाराष्ट्र। और sindhu ghati sbhyta के समकालीन विश्व की सभ्यताएं कौन कौन सी थी ये अपन पढ़ेंगे। इसके बाद अपना sindhu घाटी सभ्यता topic पूरा हो जाएगा। तो आपके सपोर्ट की बहुत जरूरत है मुझे, आप सपोर्ट करेंगे तो ही मैं वीडियो बना पाऊंगा। तो अगर आपने लाइक नहीं किया है तो चैनल वीडियो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, आपके सपोर्ट की बहुत जरूरत है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। जय हिंद, जय भारत।